ही आपको चार्ज करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। देखिए ऐसे पकड़ लेता है जाकर। देखिए इसकी दोनों पिन को अगर मैं दिखाऊं तो देखिए आपस में कनेक्टेड है वहाँ पर ऐसे। देखिए तो इसे मैं ऐसे कनेक्ट करता हूँ तो देखिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों? आज की इस वीडियो को तो आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि आज मैं इसमें आपको क्या बताने वाला हूं। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास है Xiaomi band, जो कि Mi band six है। देखिए पीछे तो Mi band six, इसका दोस्तों क्या है कि जो इसका चार्जिंग केबल था वो खो गया है। तो इसमें क्या है, मैं एक नया चार्जिंग केबल जब मैं खरीदने के लिए गया ऑनलाइन मार्केट में तो वो काफ़ी महंगा दिखा, तो इसलिए मैंने उसे नहीं खरीदा और मैंने इसे घर पर ही बनाने का ट्राई किया। तो मैं इसे घर पर बना लिया हूँ। ये इस वीडियो में दोस्तों मैं उसे बनाकर तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन हाँ किस प्रकार से मैंने बनाया, किस टाइप का मैंने उसमें सामान कौन कौन सा यूज किया है, सब कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो अभी देखिए ये सही कंडीशन में है और इसको मैंने चार्ज भी किया था। क्या हुआ था दोस्तों, जब नहीं था तो पहले मैं इस इस दोनों पिन में जो तार था उसे तार को ऐसे सटाकर चार्ज करता था, लेकिन मैंने इसे फ़िलहाल बना लिया है तो अब सही है दोस्तों। तो चलिए इससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि वो केबल कैसा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यही यही वो केबल है। एक मैंने डाटा केबल लिया था जो कि पुराना था, घर पर फेंका हुआ, और उसमें देखिए दोस्तों मैं कैसे जुगाड़ लगा के बनाया हूँ। यहाँ पर देखिए एक है डाटा केबल में से टोटल चार वायर आती हैं, दो होता है डाटा ट्रांसफ़र के लिए, दो होता है वोल्टेज ट्रांसफ़र के लिए। तो इसमें देखिए जो दो है ब्लैक और रेड का, रेड कलर का। तो यहाँ पर देखिए, और ये नीचे मैंने क्या चीज़ को यूज किया है, तो <laughs> ये दोस्तों दरअसल मैंने निकाला है इस प्रकार के मोबाइल से। देखिए इस प्रकार के मोबाइल से ये होता है दोस्तों इस साइड में यहाँ पर, और इसको देखकर तो आप समझ गए होंगे कि ये किस चीज़ का है। ये दोस्तों जो सिम ट्रे आता था, इसको मैंने एक बार स्टील के लिए पूरा वीडियो में इसका बना दिया था लगभग आधे घंटे का, लेकिन वो फेल हो गया, वो चीज़ें नहीं काम की, तो मैंने फिलहाल इस पर किया। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। और पीछे देखिए मैंने एक जो है यहाँ पर एक मैग्नेट लगाया हुआ है, तो ये मैग्नेट कहाँ से है तो दोस्तों मैं आपको ये भी दिखा दूँ। तो दोस्तों इस टाइप का मैग्नेट है दोस्तों, इस टाइप का, जो कि ये मैग्नेट दोस्तों मैंने डी वी डी में से निकाला हुआ था। जो डी वी डी का लेंस होता है, आप लोग जानते होंगे पुराने लोग अगर इसे खोले होंगे डी वी डी के लेंस को तो उसी में से निकलता है। तो मेरे पास था, इसमें अभी दो तीन पीस और है, तो तो इसी का मैंने तीन चार पीस मेरे पास था पहले से रखा हुआ था, तो उसी मैंने निकाल के रख लिया था, तो इसी को मैंने इसमें इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से देखिए हो जाता है सेट। तो इसको आपको करना कैसे, जैसे इस प्रकार का अगर मैग्नेट हो तो पहले आप इस पर लगा के देख लीजिए इसे कि किस साइड ऐसे चिपकता है। तो देखिए किस साइड, देखिए इस साइड अच्छे से आ गया है। तो इसके नीचे ट्रे लगा दीजिए, इसके ऊपर मैग्नेट रख दीजिए। मैग्नेट इसमें ना टच हो फिर भी ये आराम से चार्ज करता है। इसको मैं आपको चार्ज भी करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। और पहले ये तो आपको पता लगे कि ठीक है मैग्नेट वगैरह से आप बना लेंगे इसको, सेम ट्रे अगर ये वाला मिल जाए तो इससे आप बना लेंगे, लेकिन इसमें प्लस माइनस कौन सा है ये भी तो आपको पता चलना चाहिए। तो उसको पता करने के लिए आपको सबसे पहले मैं इसे पट्टे से इसको अलग कर देता हूँ क्योंकि सही नहीं लग रहा है अभी। तो अब देखिए दोस्तों, तो अब मैं इसे चलिए आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर पहले मैं इसे ऐसे रख देता हूँ।
हाँ दोस्तों ऐसे सही है। तो सॉरी ऐसे बहुत ज़्यादा लाइट आ जा रहा है, अब देखिए सही है। तो यहाँ पर देखिए ऐसे कंटिन्यूटी बता रहा है। तो चलिए मैं आपको मीटर से चेक करके दिखाता हूँ। इसमें देखिए मीटर में क्या है, आपको कंटिन्यूटी रखना है अगर इस टाइप का मीटर हो तो, जो ये रोटरी वाला। अगर आप स्मार्ट मीटर यूज करते हैं अगर उसमें, तो डायोड का फंक्शन आपको सेलेक्ट करके, डायोड टेस्टिंग सेलेक्ट करके रखना होगा, क्योंकि आप जो चेक करते हैं इसके अंदर डायोड होता है जो कि आपको प्लस माइनस जो है निगेटिव पॉजिटिव समझता है, उसके बाद चार्जिंग को लगाता है। अगर उल्टा तार जोड़ेंगे तो अंदर डिवाइस ख़राब ना हो, इसके लिए इसमें ऐसा फीचर दिया रहता है। तो इसको चलिए मैं थोड़ा ऐसे रख देता हूँ। और यहाँ पर देखिए मैं पहले माइनस और प्लस ऐसे इसमें टच करता हूँ तो देखिए कुछ रीडिंग शो हो रही है। तो इसका मतलब कि ये भी सही दिशा नहीं है इसकी। अगर इन दोनों वायर को ही आपको पॉजिटिव और निगेटिव मानना है, दोनों को, ये पॉजिटिव है निगेटिव है, अगर ये जहाँ जीरो शो करे तो आप समझ लीजिए कि ये सही है। जैसे मैं इन दोनों को अब मैं लगाता हूँ तो देखिए कोई रीडिंग नहीं आई इसमें, देखिए कोई रीडिंग नहीं है। तो इसका मतलब कि ये जो जैसे इस साइड अगर आप लगा रहे हैं तो कोई रीडिंग नहीं आ रही है, तो इसका मतलब कि ये वाला साइड पॉजिटिव है, वो वाला साइड निगेटिव है। तो बस आप समझ जाइए। वैसे अगर आपको नहीं देखना हो तो ये देखिए कि जो यम है उस साइड निगेटिव होगा, आई के साइड पॉजिटिव, तो यम आई निगेटिव और पॉजिटिव, बस ऐसे आप समझ जाइए। तो चलिए अब मैं इसे आपको चार्जिंग भी करके दिखा देता हूँ। और उसको आपको बनाना कैसे, तो बनाने के लिए दोस्तों आप फेविक्विक का अगर चाहें तो फेविक्विक का आप इसमें यूज कर सकते हैं। रिस्पॉन्स इसका काफ़ी अच्छा नहीं मिला मुझे, मैं फेविक्विक इसमें लगाया तो तो इसलिए आप लोग फेविक्विक ना लगा के अगर चाहें तो ये ऐसा इस प्रकार का ग्लो स्टिक आता है, ग्लोगन, तो अगर ये आपके पास हो तो आप इससे भी यूज कर सकते हैं, इसे काफ़ी अच्छा इससे रिजल्ट आता है। और ये वाला जो पार्ट मैंने इतना क्यों निकाला रखा है, तो ये वाला पार्ट देखिए ऐसे मूविंग होगा अच्छे से तो काफ़ी अच्छा रहेगा। ये क्या होता है ना कि अगर आप जब इस इसमें बार बार आप बैंड निकाल के तो इसे लगा नहीं सकते, तो इसलिए बैंड लगे ही आपको चार्ज करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। देखिए ऐसे पकड़ लेता है जाकर, देखिए इसकी दोनों पिन को अगर मैं दिखाऊँ तो देखिए आपस में कनेक्टेड है वहाँ पर ऐसे देखिए। तो मैंने मैग्नेट की दिशा प्लस इसका पॉजिटिव नेगेटिव और इसमें मैग्नेट कैसे पकड़ता है, तो ये सारी चीज़ों को सही दिशा में रखते हुए इसे बनाया है, तो काफ़ी अच्छे से वर्क करा है। मैं इसका चार्जिंग भी आपको दिखा। तो हमारे पास देखिए एक पावर बैंक है जो कि अभी देखेंगे अभी तो इसमें देखिए अभी फुल चार्ज है। तो चलिए मैं इसे पावर बैंक से ही आपको दिखाता हूँ। तो ज़रूरी नहीं है कि आप पावर बैंक से ही चार, चार, इसको चार्ज करेंगे, अगर पावर बैंक ना हो तो आप इस वाले अडाप्टर से भी चार्ज कर सकते हैं। यू एस बी सीधा इसमें कनेक्ट करना है और आपको चार्ज शुरू कर देना। ये ध्यान दीजिए कि अगर एक एम्पियर का चार्जर हो तो और भी अच्छा है। वैसे फास्ट चार्जिंग ये वाला है तो दो एम्पियर मिनिमम तो निकालता ही है, तो ये वाला आप यूज मत कीजिए। तो चलिए इसे देखते हैं लगाकर। तो इसे मैं ऐसे कनेक्ट करता हूँ तो देखिए चार्जिंग स्टार्ट हो गई है। ऐसे जैसे इसको आप थोड़ा इधर उधर हिलाएंगे तो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए अभी कनेक्ट हो गया है। तो इसको दोस्तों क्या करना है कि जैसे अभी देखिए नीचे है फिर भी अभी उतना कनेक्ट है, अगर जैसे इसको बहुत ज़्यादा आप हिलाएंगे तो ये डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा। अभी देखिए फिफ्टी सिक्स परसेंट, एक बज के पंद्रह मिनट। तो आप लोग चाहें तो इसे सही कर सकते हैं। और इसमें मैं आपको बैंड में भी लगा के दिखा देता हूँ। तो चलिए मैंने बैंड इसमें इसमें दोस्तों पासवर्ड है इसलिए बार बार ये दिखा रहा है। तो इसमें मैं बैंड लगा चुका हूँ। तो अब चलिए मैं बैंड लगाने पर ही मैं इसे चार्ज करके दिखाता हूँ, क्योंकि ये जो चार्जर मैंने बनाया है इसको मैं विदाउट बैंड तो बार बार इसे चार्ज नहीं कर सकता, तो इसलिए बैंड लगा के मैं चार्ज कर रहा हूँ।
तो देखिए बैंड लगाने पर भी देखिए दोस्तों चार्ज हो रहा है। चार्जिंग देखिए नीचे से कनेक्ट है, आप लोग ऐसे देख सकते हैं। अभी देखिए दोस्तों छोड़ चुका है चार्जिंग, क्योंकि ये हल्का सा घूम गया है। तो इसे दोस्तों आप लोग हिलाइए डुलाइएगा मत, क्योंकि इसका जो मैग्नेट है अब ऊपर है। अगर आप मैग्नेट का यहाँ देखें तो इतना देखिए अभी पकड़ा नहीं है, अंदर पूरा चपका नहीं है, तो इसलिए ये उतना अच्छे से चार्ज नहीं करेगा ऐसे। अगर आप इसे सीधा ऐसे रख देंगे तो बहुत अच्छे तरीके से चार्ज करेगा। आप इसे हिलाएंगे डुलाएंगे हाथ में लेकर तो नहीं अच्छे से चार्ज होगा। तो अगर आप चाहें तो इस टाइप का बना सकते हैं। और वीडियो दोस्तों अच्छी लगी हुई तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।